अस्सलाम वालेकुम मेरे परदेसी भाइयों, वज़ारत हज और उमरा की तरफ से एक नया अपडेट दिया गया है, नोटिस दिया गया है कि इस साल कौन लोग हैं वो हज नहीं कर सकते हैं और कौन लोग हज कर सकते हैं। तो यहाँ पे बताया गया है नो वीज़ा नो हज, यानी वीज़ा नहीं है तो आप हज नहीं कर सकते हैं। यानी जो लोग भी सऊदी अरब में रहते हैं, जिनके पास इकामा है, क्या वो लोग हज कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ये भी बताया गया है। तो यहाँ पे पहले दिया गया है visit visa, tourism visa, work visa. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिस वीजे का जिक्र किया गया है ये लोग हज नहीं कर सकते हैं। लेकिन जो लोग भी सऊदी अरब में काम पे आते हैं, यानी वर्क वीजा पे आते हैं, आपके पास इकामा वैलिड है तो आप लोग हज का परमिट लेकर हज कर सकते हैं। इकामा वैलिड होना चाहिए। आप अपने अफसर पे जाकर चेक कर सकते हैं कि आप एलिजिबल है या नहीं है, वहां पे शो हो जाता है। कहने का मतलब यह है कि जो लोग भी उमरा वीज़ा पे आते हैं या टूरिस्ट वीज़ा पे आते हैं या ट्रांजिट वीज़ा पे आते हैं या अदर वीज़ा पे आते हैं, ये लोग हज नहीं कर सकते हैं। लेकिन जो लोग भी वर्क वीज़ा पे है वही लोग हज कर सकते हैं। और जो लोग भी बाहर से आते हैं उनका हज का वीज़ा होना चाहिए, तभी परमिशन मिलेगा। नहीं तो कुछ लोग यहाँ पे अलग से सेटिंग करके, क्योंकि काफ़ी यहाँ पे फ्रॉड भी करते हैं, अलग अलग कंपनी अलग अलग ऑफिस बनाकर एक फ्रॉड भी होता है कि मैं आपको हज करा दूंगा, मैं परमिट दिला दूंगा, और परमिट के नाम पे आपसे पैसा ले लेता है और आपको यूं ही पेपर पकड़ाकर, डुप्लीकेट तस्वीर पकड़ाकर आपको भेज दिया जाता है। जब वहाँ पे आप पकड़े जाते हैं, आपका फिंगर होता है, फिर आपको यहाँ से भेज भी दिया जाता है। बाद में आपको सऊदी अरब आना मुश्किल हो जाता है। काफ़ी लोगों के ऊपर दस साल का पाबंदी लगता है। तो आप लोग ये गलती ना करें। अगर आप हज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपके पास इकामा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, तस्वीर ले सकते हैं, उसके बाद हज कर सकते हैं। तो आप लोगों को इस साल का हज मुबारक हो। पहले ही मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जो लोग भी इस साल हज करने के लिए जाएंगे। हाजी जी, अस्सलाम वालेकुम।